मुझे रेंजर्स का पता चल गया है सर वो इंडस्ट्रियल डिस्ट्रिक्ट में है और वो रोबोर्ट उनके साथ है मुझे एक्सेक्ट कॉडिडेट चाहिए अभी हमारा काम हो गया ट्रॉनिक्स पहरा दे रहे हैं वो साइबर गेट वहां अदर ही है वो बड़ा है इसलिए उसे यही रखाओगा ट्रॉनिक्स कही जा रहे है तो चलो चले तो बहुत इंपोर्टन्ट हो तुम्हें वहां ले जाने का खतरा नहीं उठा सकते मेरे पास एक प्लैन है वहां से हिलना नहीं रेंजर्स उस रोबोट को पकड़ लो रुकिये प्लीज हमारे पास एक प्लैन है सुन तो लीजिए तुम्हें डारेक्ट आडर का उलंगान किया सुनने का वक्त खत्म हुआ डेंट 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 लेज वॉक्सी प्लीज उन्हें जोड़ दो हाँ जरूर बस रोबोट को हमारे हवाले करो और इन्हें कुछ नहीं होगा सर आपके क्या ओडर्स है महम मुझे नहीं पता जो वो चाहते हैं हम उन्हें नहीं दे सकते पर मेरे बच्चे टिक टॉक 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 तो आपको कौन प्यारा है जैनरल आपके बच्चे या वो रोबोट उन्हें छोड़ दो मुझे ले जाओ स्टील नहीं डरो नहीं भाई तुमने मुझे एक फैमिली का मतलब सिखाया और इसके अलावा और कुई लास्ता नहीं जेनरल रेंजर्स जरूरत मंदों की रक्षा करते हैं और इस वाट आपके फैमिली को मेरी जरूरत है मेरी बड़ी से इवाक्स ताकतवर हो जाए पता है तुम उसे हद्म कर दो गया वाव तुम तो सप्राइजस से भरे हो एक्चुली मैं वायर से भरा हूँ देट! देट! पत्यों देट! थैंक्यो वेलकम मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता तुम्हें मिस्स करूँगा भाई मैं तुम्हें कभी नहीं भूलूँगा बबाई चलो हमें बहुत काम करना है मैं कितना गलत था मैं अब तक देख नहीं पाया था पर तुम और स्टील सच में फैमली हो आम सॉरी नेट सर मैं ये नहीं मुरे दे सकता मुझे उसे बचाने की कोशिश तो कर नहीं चाहिए इससे पहले देर हो जाए अपने भाई को ले आओ हम ये मिलकर करेंगे हम तुम्हारे साथ है नेट हम मॉर्फ करने का वक्त आगया एक्टिए पावर हाँ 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 झाल झाल